दोस्तों, अभिषेक बच्चन की भी कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। थोड़ी देर पहले ही अमिताभ बच्चन ने यह ट्वीट किया था कि उनकी कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है और उनको मुंबई के हॉस्पिटल में भर्ती किया गया है। साथ ही उनके परिवार वालों को भी भर्ती किया गया है, जिनकी रिपोर्ट आनी बाकी थी। तो अमिताभ बच्चन जो कि इतने बड़े महानायक हैं, उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद ही पूरे सोशल मीडिया में, इंडिया में तहलका सा मच गया है। हर कोई प्रार्थना करने के लिए शुरू कर दी है, सभी ने प्रार्थना करना और उनको जल्दी से स्वस्थ होने की दुआ करने लग गए हैं। अब जैसे ही पता चला कि अमिताभ बच्चन को हुआ, सबको शौक लगा था। अब उसके बाद उनके जो लड़के हैं, इकलौते लड़के अभिषेक बच्चन, उनको भी कोरोना पॉजिटिव हो, हो गया है दोस्तों। अब बाकी के लोगों की रिपोर्ट आना अभी बाकी है। कहीं ऐसा ना हो कि क्योंकि ये सब लोग पूरा परिवार एक साथ रहता है, सभी की रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई। अगर ऐसा होगा तो ये बहुत ही दुखद सूचना है। देखो दोस्तों, आम जनता तो बहुत दूर, इतने बड़े बड़े महानायक लोग भी इस वायरस से नहीं बच रहे, जो कि एक खतरनाक वायरस है। और अमिताभ जी ने अपने ट्वीट में यह भी बताया कि पिछले दस दिन से जितने भी लोग उनसे मिले हैं, वह सभी लोग अपना अपना टेस्ट करा लें, कहीं यह बीमारी दिन ब दिन और ना बढ़ जाए। आने वाले समय में अमिताभ बच्चन, अभिषेक बच्चन की अलग अलग फिल्में आ रही हैं और अभिषेक बच्चन के से भी जो मिले होंगे वो अगर यह न्यूज़ देखें, अगर उनको सोशल मीडिया से पता तो चल ही गया होगा, सभी को अपना अपना टेस्ट पॉजिटिव करा लेना चाहिए ताकि वह खुद को और अपने परिवार को बचा सके। आने वाले समय में अमिताभ बच्चन करोड़पति को होस्ट करेंगे, उनके अलावा उनकी चार फिल्में आने वाली हैं। और अमिताभ जी आपको तो बताइए, हम पता ही है, हम बचपन में उनको देख के बड़े हुए हैं। अभिषेक बच्चन की हमने फिल्में देखी हैं, है ना, बोल बच्चन बोल और तरह तरीके की हमने कई फिल्में देखी हैं, शोले फिल्म में। तो हम लोग सिर्फ इंडियन, हम यही दुआ कर सकते हैं, प्रार्थना कर सकते हैं कि बच्चन परिवार जो कि ऑल ओवर वर्ल्ड में जाना जाता है और अमिताभ बच्चन जी की एक समय तूती बोलती थी बॉलीवुड के अंदर, तो बस हमारी प्रार्थना है कि इनका परिवार जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाए। और इनके अलावा पूरे वर्ल्ड के अंदर, भारत के अंदर जितने भी लोग कोरोना वायरस से पीड़ित हैं, वो सभी लोग जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाए और अपनी फैमिली से दोबारा जा मिले। बहुत ही दुखद सूचना है, अमिताभ बच्चन और अभिषेक बच्चन बाप बेटे दोनों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर देना और मेरी प्लेलिस्ट में गल्फ में जॉब की वीडियोस, मोटिवेशनल वीडियोस और तरह तरह की न्यूज़ वाली वीडियोस अवेलेबल है, आप वहां पर जाके वो देख सकते हैं। Thank you so much.